क्या इशू पे बैड़ा हूं मैं जो आज हमारे साथ जो हमारे देश में जो चल रहा है आज वो सारे परदे फाश करूंगा इनकी जन्पत का अंडा इनकी कुरोना वारस का जो बहना लेके जो गेम करें ये लोग और जो गेम कर रहे गवे गवे जहां पे मुसल्मानों की अक्सरियत कम है जो लोग ये जो हरकते जो कर रहे हैं उसका सारे परदे फाश करूंगा और आप लोगों को साफदान करूंगा आज की तारीख के बाद कोई इन्जक्शन ने लेना बताओंगा आगे चल के तरह दबा के शेर कर लो को इन्जक्शन में क्या लगाया जा रहा कूंसा इन्जक्शन दिये जा रहे हमारी मा और भहनों को जो बच्चे ना हो जो हमारे आबादी ना बड़े वो पूरी चल रही वो देख रहा हूं मैं वीडियो निकाल रहा हूं अभी आप लोगों को बताओंगा भ मसला बहुत खतरनाक चर रहा है इंडिया में जैसा यहां पर जीसीजी और मीडिलिस्ट में इनके उपर आक्शन लेना चालू कर चुके हैं आज आप लोगों को मालूम है जो सुदीर पांडे जो भगवत का जो भाई था दुबई में अरेस्ट हो गया अकल उसको जेल में मिनिस्टर खुद ये बता चुका है हेल्थ मिनिस्टर इसमें करोना वारिस का तबलिगी जमाद से कोई लेना देना नहीं है हमारे पास डिसम्बर में सबसे पहले गुजरात में केसे साए उसके बावजूद मोदी ने नमस्ते टरम किया एक लाग लोगों को जो मौत के पहलते रही कुरोना जो वहाँ पर बढ़ते रहा उसके बाद वो आपो हवा सारी देश में ले चली अब इनको हिंदू-मुस्लिम करना बहुत जरूरी था क्योंकर इनकी सारी दुकान बंदो चुकी थी ना मीडिया की चल रही थी यह गोदी मीडिया आरेसेस मीडिया की इ इत्ते फाक से ये लगों के सामें एक मुद्दा आया मुद्दा क्या है जो इच्टिमा हुआ था दिली में इस तबलिगी जमात का जबके वड़ तो नौंबर का है डिस्वंबर में तो सारे खाली हो जा रही डिस्वंबर में सारे खाली होने आरे उसके बावजूद यह ले जाओ लिंडियाओं को तुमारी जनपत का अंडा तुमारी याओ सुवाइब देताओं पूरे भगवा भाड़ दूगा अगर्चे मैं अपनी आबा से अड़ जाओं तो रमजान है एहतराम में हूँ रमजान है अदप में हूँ ये कुरोना शुरूना कुछ नहीं है ये RSS वाइरस चर्रा अपने बास ये RSS वाइरस चर्रा कुरोना से ज्यादा RSS वाइरस है